नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम क्रिकेट के मैदान के उन जादूगरों की बात करेंगे जिन्होंने अपनी गेंदबाजी से बल्लेबाजों को नचाया है, उन्हें अपने इशारों पर नचाया है। जी हां, आज हम बात करेंगे क्रिकेट इतिहास के Top10 Bowlers के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। 10वें नंबर पर हैं साउथ अफ्रीका के डेल स्टेन, जिन्होंने अपनी तेज गेंदबाजी और स्विंग से बल्लेबाजों को हमेशा परेशान किया। 439 टेस्ट विकेट और 196 वनडे विकेट के साथ स्टेन साउथ अफ्रीका के सबसे सफल गेंदबाजों में से एक हैं। 2011 वर्ल्ड कप में उनका प्रदर्शन उनके करियर का सबसे यादगार पल माना जाता है। 9वें नंबर पर हैं वेस्ट इंडीज के मैल्कम मार्शल, जिन्होंने अपनी तेज गेंदबाजी से क्रिकेट जगत में धूम मचा दी थी। 346 टेस्ट विकेट और 157 वनडे विकेट के साथ मार्शल वेस्ट इंडीज की उस टीम का हिस्सा थे जिसने 1980 के दशक में क्रिकेट पर राज किया। 1980 में इंग्लैंड के खिलाफ उनका प्रदर्शन उनके करियर का सबसे यादगार पल माना जाता है। 8वें नंबर पर हैं ऑस्ट्रेलिया के डेनिस लिली, जिन्हें डेनिस the menace के नाम से भी जाना जाता था। अपनी तेज गेंदबाजी से बल्लेबाजों को खौफजदा करने वाले लिली ने 355 टेस्ट विकेट और 103 वनडे विकेट अपने नाम किए। 1977 में इंग्लैंड के खिलाफ उनका प्रदर्शन उनके करियर का सबसे यादगार पल माना जाता है। 7वें नंबर पर हैं भारत के अनिल कुंबले, जिन्हें जंबो के नाम से भी जाना जाता है। अपनी लेग स्पिन से बल्लेबाजों को चकमा देने वाले कुंबले ने 619 टेस्ट विकेट और 337 वनडे विकेट अपने नाम किए। 2008 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दिल्ली टेस्ट में उन्होंने अपने टेस्ट करियर का 600वां विकेट हासिल किया था। छठे नंबर पर हैं न्यूजीलैंड के रिचर्ड हैडली, जिन्होंने अपनी बेहतरीन गेंदबाजी से न्यूजीलैंड को क्रिकेट के नक्शे पर ला खड़ा किया। 431 टेस्ट विकेट और 158 वनडे विकेट के साथ हेडली न्यूजीलैंड के सबसे सफल गेंदबाज माने जाते हैं। 1985 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ब्रिस्बेन टेस्ट में उनके 9 विकेट लेना उनके करियर का सबसे यादगार पल माना जाता है। पांचवें नंबर पर हैं वेस्ट इंडीज के कर्टली एम्ब्रोस, जिनकी ऊंचाई और तेज गेंदबाजी ने बल्लेबाजों के लिए खौफ पैदा कर दिया था। एम्ब्रोस की गेंदबाजी में एक अलग ही धार थी जो उन्हें बाकी गेंदबाजों से अलग बनाती थी। उनकी लंबाई और गति का मेल बल्लेबाजों के लिए चैलेंज था। 405 टेस्ट विकेट और 225 वनडे विकेट के साथ एम्ब्रोज वेस्ट इंडीज की उस टीम का हिस्सा थे जिसने दुनिया भर में अपना सिक्का जमाया। उनकी गेंदबाजी का जादू हर मैच में देखने को मिलता था। एम्ब्रोज का हर विकेट लेना एक कला थी जिसमें उनकी मेहनत और रणनीति झलकती थी। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पर्थ टेस्ट में उनका 7 विकेट लेना उनके बेहतरीन प्रदर्शन में से एक है।
उस मैच में एम्ब्रोज ने अपनी गेंदबाजी से ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों को धूल चटा दी थी। उनकी हर गेंद में एक अलग ही आग थी, जिसने बल्लेबाजों को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। चौथे नंबर पर हैं पाकिस्तान के वासिम अकरम, जिन्हें सुल्तान ऑफ स्विंग के नाम से जाना जाता है। वसीम अकरम ने अपनी गेंदबाजी से क्रिकेट की दुनिया में एक अलग पहचान बनाई। उनकी स्विंग गेंदबाजी का जादू ऐसा था कि बल्लेबाजों के लिए उन्हें खेलना एक चुनौती बन जाता था। बाएं हाथ के इस तेज गेंदबाज ने अपनी स्विंग गेंदबाजी से बल्लेबाजों को न जाने कितनी बार पवेलियन का रास्ता दिखाया। उनकी गेंदबाजी की विविधता और सटीकता ने उन्हें एक महान गेंदबाज बनाया। वसीम अकरम की गेंदबाजी में एक खास बात थी, उनकी यॉर्कर गेंदें, जो बल्लेबाजों के लिए अक्सर घातक साबित होती थीं। 414 टेस्ट विकेट और 502 वनडे विकेट के साथ अकरम पाकिस्तान की सबसे खतरनाक गेंदबाजी आक्रमण का हिस्सा थे। उनकी गेंदबाजी ने पाकिस्तान को कई महत्वपूर्ण मैच जिताए। वर्ल्ड कप के फाइनल में उनका प्रदर्शन हमेशा याद रखा जाएगा। उस मैच में उन्होंने अपनी गेंदबाजी से पाकिस्तान को जीत दिलाई और वर्ल्ड कप ट्रॉफी उठाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तीसरे नंबर पर हैं ऑस्ट्रेलिया के ग्लेन मैग्राथ, जिन्हें पिजन के नाम से भी जाना जाता है। अपनी अनुशासित लाइन और लेंथ के लिए मशहूर मैग्राथ ने अपनी गेंदबाजी से बल्लेबाजों को हमेशा परेशान किया। 563 टेस्ट विकेट और 381 वनडे विकेट के साथ मैग्राथ ऑस्ट्रेलियाई टीम की सफलता के एक अहम कारण थे। 2003 वर्ल्ड कप में उनका प्रदर्शन कभी भुलाया नहीं जा सकता। दूसरे नंबर पर हैं श्रीलंका के मुटिया मुरलीधरन, जिन्होंने अपनी ऑफ स्पिन से दुनिया भर में तहलका मचा दिया। 800 टेस्ट विकेट और 534 वनडे विकेट के साथ मुरली क्रिकेट इतिहास के सबसे सफल गेंदबाज माने जाते हैं। उनकी दूसरा गेंद तो बल्लेबाजों के लिए एक पहेली ही बनी रही। 2007 में इंग्लैंड के केविन पीटरसन को बोल्ड करना उनके करियर का सबसे यादगार पल माना जाता है। नंबर 1 पर हमारे पास हैं ऑस्ट्रेलिया के शेन वॉर्न, जिन्हें शेन्नी के नाम से भी जाना जाता है। वॉर्न ने क्रिकेट की दुनिया में अपनी एक अलग पहचान बनाई है। उनकी गेंदबाजी का जादू ऐसा था कि बल्लेबाजों के लिए उन्हें खेलना एक चुनौती बन जाता था। वॉर्न का नाम सुनते ही दिमाग में घूमती गेंद की तस्वीर आ जाती है। उनकी गेंदें इतनी सटीक और घुमावदार होती थीं कि बल्लेबाज अक्सर चकमा खा जाते थे। लेग स्पिन की दुनिया का यह बेताज बादशाह अपनी फिरकी में बल्लेबाजों को फंसाने का हुनर बखूबी जानता था। वॉर्न की गेंदबाजी में एक खास बात थी, उनकी गेंदें बल्लेबाजों को सोचने पर मजबूर कर देती थीं। उनकी गेंदों का घुमाव और गति का संयोजन अद्वितीय था। 708 टेस्ट विकेट और 293 वनडे विकेट के साथ वॉर्न का करियर उनकी गेंदबाजी की तरह ही रंगीन और यादगार रहा।
93 में इंग्लैंड के माइक गैटिंग को किया गया वह गेंद, जिसे बॉल ऑफ the century कहा जाता है, वह गेंद क्रिकेट इतिहास में एक मील का पत्थर बन गई। दोस्तों, ये थे क्रिकेट इतिहास के Top 10 Bowlers, जिन्होंने अपनी कला से क्रिकेट प्रेमियों को मंत्रमुग्ध कर दिया। इनके रिकॉर्ड और उपलब्धियां आज भी युवा पीढ़ी के लिए प्रेरणा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।